प्याज के दामों में बढ़ रही गिरावट। दरअसल महाराष्ट्र में पिछले चार महीने से प्याज के दाम में गिरावट देखी जा रही है। इसके बावजूद खरीफ सीजन में किसानों ने बड़े पैमाने पर प्याज की खेती की है। उन्होंने एक बार फिर खेती को लेकर बड़ा रिस्क लिया है। जलगांव के खानदेश में ही करीब तेरह हजार हेक्टेयर में प्याज की खेती हो चुकी है। सितंबर के अंत और अक्टूबर के मध्य में कटाई भी शुरू हो जाएगी। किसानों का कहना है कि वो उम्मीद कर रहे हैं कि त्योहारों में कीमतों में सुधार हो सकता है। खरीफ में किसानों ने ये सोचकर खेती की है कि राज्य में प्याज नकदी फसल है, जिसका दाम रातों रात बदल सकता है। हालाँकि यह सच है कि कीमतों में लगातार गिरावट से किसान बेहाल हो गए हैं। ऐसे में उन्होंने खरीफ सीजन के प्याज के एक एक पौधे की रोपाई बहुत हिम्मत और उम्मीद के साथ की है। देखना यह है कि बाजार उनके इस हौसले को बढ़ाता है या तोड़ता है, उनकी उम्मीदों पर पानी फेरता है या फिर पूरा करता है। किसान जितना रिस्क लेता है शायद ही कोई लेता हो। जब प्याज का रेट एक रुपये किलो चल रहा हो और उसके बावजूद अगली फसल की रोपाई किसी बड़े रिस्क से कम नहीं। नासिक, सोलापुर, धुले, नंदुरबार और जलगांव जिले का खानदेश प्याज की खेती के लिए प्रसिद्ध है। वहीं धुले जिले में इस बार करीब 8000 हेक्टेयर में खेती हो चुकी है। हालाँकि जिले में करीब 16 से 17,000 हेक्टेयर में प्याज की फसल है। हालाँकि गर्मी की सीजन में इस खरीफ में कम खेती की गई है। यहाँ भी कम दरों और बढ़ती लागत के कारण खेती में गिरावट आई है। तो वहीं जलगांव जिले में करीब 3000 हेक्टेयर में प्याज की बुआई हो चुकी है। कुछ क्षेत्रों में प्याज की खेती जुलाई की शुरुआत में शुरू हुई थी। जलगांव जिले में करीब छः माह से साढ़े छः माह छः हजार हेक्टेयर में खेती होने की उम्मीद थी। वहीं नासिक जिले में भी प्याज की खेती में कमी आने का अनुमान जताया जा रहा है। किसान खरीफ सीजन के प्याज की रोपाई जुलाई अगस्त में करते हैं। किसान खेती नहीं करेगा तो फिर उसकी आजीविका कैसे चलेगी? लेकिन घाटे का सौदा भी ठीक नहीं, फिर भी एक दो साल तक वो घाटा सहकर देखता है। यही हाल महाराष्ट्र के प्याज किसानों का भी है। उन्होंने खेती कम कर दी है लेकिन बंद नहीं की। प्याज उत्पादकों का कहना है कि इस साल प्याज की खेती करना महँगा हो गया है, क्योंकि इस साल बीज के भाव एक हज़ार बारह सौ से दो हज़ार रुपये प्रति किलो के बीच थे। महँगे बीज और रोपण की लागत में वृद्धि हुई है, जबकि दाम एक से आठ रुपये किलो तक ही औसतन मिल रहा है। वहीं महाराष्ट्र प्याज उत्पादक संगठन के संस्थापक अध्यक्ष भारत दिघोले का कहना है कि सरकार खुद वैज्ञानिक तरीके से देखे कि प्रति किलो प्याज उत्पादन की लागत कितनी आ रही है, उसके बाद दूसरी फसलों की तरह उस पर भी 50 फीसदी मुनाफा तय करके उसका न्यूनतम समर्थन मूल्य तय कर दे।
उससे कम दाम पर खरीद खरीदी बंद हो जाएगी, तब जाकर प्याज किसानों के हालात सुधरेंगे। किसानों ने बताया कि प्याज राज्य की नकदी फसल है और इसके दाम रातों रात बढ़ते हैं और कम होते हैं। दाम बढ़ने की उम्मीद में ही खरीफ सीजन में किसानों ने प्याज की खेती पर जोर दिया है। Bureau report, market times TV.